डियर स्टूडेंट, ये है BA 3rd semester का हिस्ट्री यानी इतिहास का पूरा का पूरा मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर, जो कि इसी वर्ष 2023 और 24 के सेशन का है। यदि आपकी परीक्षा आने वाले दिनों में है तो ये आप लोगों के लिए बहुत ही महत्वपूर्ण वीडियो है। इससे आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प मिलेगी। आपको पता चलेगा कि 3rd semester history का पेपर कैसे होता है, उसमें क्वेश्चन किस प्रकार के आते हैं और आपकी परीक्षा में इस वीडियो से, इस क्वेश्चन पेपर से कौन कौन से क्वेश्चन आने के चांस हैं, वो सारी जानकारी हम आपको बताने वाले हैं। तो एंड तक बने रहिएगा। प्रूफ देख लीजिए, बी ठीक है, सेकेंड ईयर का 3rd semester है, ठीक है, BA 3rd semester subject Hindi है। प्रश्न पत्र यानी पेपर का नाम है history of modern India. यदि आपका paper history of modern India का होने वाला है तभी आप लोगों के लिए महत्वपूर्ण वीडियो ये होने वाली, इस बात को ध्यान रखेंगे, ठीक है। और 75 नंबर का पूर्णांक होता है, आप सभी जानते ही हैं। और सबसे पहले अति लघुत्तरीय क्वेश्चन डिस्कस करेंगे, फिर लघु, फिर दीर्घ, ठीक है। तो अति लघुत्तरीय का भैया सबसे पहला प्रश्न है कि मीर कासिम के बारे में बताइए, ठीक है। तो सिंपल सा इसका उत्तर लिखेंगे कि मीर कासिम जो है ये 1700, ध्यान से सुनेंगे, 1700 से, ठीक है, 1763 तक, ठीक है, ये बंगाल के नवाब थे। 1760 से 1763 ईस्वी तक ये, ठीक है, बंगाल के नवाब थे, ठीक है। इन्हें ब्रिटिश इंडिया कंपनी के समर्थन से नवाब के रूप में स्थापित किया गया था, ठीक है, जो उनके ससुर मीर जाफर के बाद गद्दी पर बैठे थे, जिनके पास प्लासी की लड़ाई में उनकी भूमिका के बाद खुद को ईस्ट इंडिया कंपनी का, कंपनी द्वारा समर्थित किया गया था। कुल मिला के आप ये लिखेंगे कि 1760 से, अ, 1763 तक मीर कासिम बंगाल के नवाब थे, ठीक है। और आप लिखेंगे कि ये ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी के समर्थक से नवाब के रूप में स्थापित किया गया था, ठीक, बस इतना लिखेंगे, पूरे नंबर मिल जाए क्योंकि अति लघु उत्तरीय का ही प्रश्न है। अगला कि इलाहाबाद की संधि के बारे में बताइए। बहुत ही पॉपुलर क्वेश्चन, बहुत ही टॉप लेवल क्वेश्चन, ये भी इसके बारे में जानना आपको जरूरी है, ठीक है। तो सिंपल सा उत्तर लिखेंगे कि 12 अगस्त 1765 है, ठीक है, इस बात को ध्यान रखेंगे। ए, इलाहाबाद की जो संधि हुई थी वो 12 अगस्त को हुई थी, ठीक है, और वो सन था, ध्यान रखेंगे आप सभी, बहुत ही महत्वपूर्ण प्रश्न है, फंस सकता है, 1765, ठीक है, सत-, 12 अगस्त 1765 की संधि हुई थी। इलाहाबाद की संधि पर रॉबर्ट क्लाइव और शाह आलम के बीच हस्ताक्षर हुआ था, इस बात को ध्यान रखेंगे। किसके बीच? रॉबर्ट, ठीक है, ये पॉइंट आपको ध्यान रखना है, रॉबर्ट, अ, क्लाइव, ठीक है, और एक और थे जिनका नाम था शाह आलम। कौन? शाह आलम। इन दोनों के बीच, ठीक है, हस्ताक्षर हुआ था इलाहाबाद की संधि में। बस इतना लिखेंगे, सिंपल सा परिचय, क्योंकि भैया इसमें सिंपल सा ही, ए, मतलब कि अति लघु उत्तरीय का प्रश्न है तो इतना ही लिखना बनता है, डिटेल में आएगा तब आप डिटेल में लिखेंगे, ठीक है। अगला क्वेश्चन है कि सहायक संधि के बारे में बताइए। सहायक संधि के बारे में भी जान लेते हैं, ठीक है। सहायक संधि है ना, ये मूल रूप से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और भारतीय रियासतों के बीच एक संधि थी। फिर से सुन लीजिए, जो सहायक संधि थी, मतलब कि जो सहायक संधि थी ये मुख्य रूप से ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी एक थी, ठीक है, और भारतीय जो रियासत थे उनके बीच की एक संधि थी, सहायक संधि, ठीक है, जिसके आधार पर भारतीय राज्यों ने अंग्रेजों के हाथों पर अपनी संप्रभुता खो दी थी, ठीक है। यह एक बड़ी प्रक्रिया थी जिसके कारण भारत में ब्रिटिश साम्राज्य का निर्माण हुआ। इसे सत्रह सौ अट्ठानबे में, कब? सत्रह सौ, सॉरी, सत्रह सौ, ठीक है, कब? अट्ठानबे में, याद रखेंगे ये सन, ठीक, सत्रह सौ अट्ठानबे से अट्ठारह सौ पाँच तक भारत के गवर्नर जनरल लॉर्ड वे, ठीक है, वेलेजली द्वारा बनाया गया था। इस बात को ध्यान रखेंगे, महत्वपूर्ण प्रश्न है। अमृतसर की संधि के बारे में परिचय दीजिए, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, इसके बारे में भी हम आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। अमृतसर की जो संधि है वो अठारह सौ नौ के बीच का एक समझौता था, ठीक है, ध्यान रखेंगे। अमृतसर की संधि जो है वो अठारह सौ नौ के बीच का एक समझौता था। ब्रिटिश ईस्ट इंडिया कंपनी और महाराजा रणजीत सिंह सिख नेता जो स्थापित सिख साम्राज्य थे, ठीक है, साम्राज्य के थे, इन परिणामों के बीच सिंह ने अन्य सिख समुदायों के बीच अन्य सिख प्रमुखों और उनके साथियों की कीमत पर सतलज नदी के उत्तर में अपने क्षेत्रीय लाभ को मजबूत करने के लिए एक कार्टे ब्लेंच प्राप्त किया। यानी आप सिंपल सा इतना ही उत्तर लिखेंगे कि ये जो संधि है ये अठारह सौ नौ के बीच का एक समझौता था, ठीक है, इतना लिखेंगे। उसके बाद लिखेंगे कि ईस्ट इंडिया कंपनी और महाराजा रणजीत सिंह सिख नेता जो स्थापित, ठीक है, सिख साम्राज्य किया था, ठीक है, इतना लिखेंगे, बस आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे। बेसिक से आप अपने अनुसार भी तैयार कर सकते हैं, मेरे अनुसार जो परिभाषा है वो हम आपको बता दे रहे हैं, ठीक है। अगला क्वेश्चन कि महालवाड़ी की व्यवस्था के बारे में बताइए, ठीक है। तो महालवाड़ी भी एक महत्वपूर्ण प्रश्न है, ठीक है। तो महालवाड़ी के अंतर्गत गांव के मुखिया के साथ सरकार का लगान वसूली का समझौता होता था। ध्यान से सुन लीजिए, जो महालवाड़ी व्यवस्था है इसके अंतर्गत जो गांव का मुखिया होता है, ठीक, उसके साथ जो सरकार होती है, ठीक है, वो चाहे स्टेट की हो चाहे फिर वो, ठीक है, केंद्र की हो, ठीक है, मुखिया के साथ सरकार का लगान वसूली का समझौता होता था। इसे महलवाड़ी बंदोबस्त व्यवस्था कहा गया है। इसमें गांव के प्रमुख किसानों को भूमि में, ठीक है, इसमें गांव के जो प्रमुख किसान थे उनकी भूमि से बेदखल करने का अधिकार था। महलवाड़ी व्यवस्था के तहत लगान का निर्धारण महल या संपूर्ण गांव की उपज के आधार पर किया जाता था। मतलब कि जो महलवाड़ी व्यवस्था थी इसमें ये होता था कि इसके अंतर्गत जो गांव का मुखिया होता था उसके साथ जो गवर्नमेंट थी उसके आपस में मेलजोल, मतलब कि लगान वसूली का समझौता कि जब हम ज़मीन चाहे जो ले सकते हैं, जब चाहे उसको छोड़ सकते हैं, ठीक है, जिसे महलवाड़ी या फिर बंदोबस्त व्यवस्था कहा जाता है, ठीक है। इसमें गांव के जो कुछ किसान थे, ठीक है, उनकी जो ज़मीन है, ठीक है, उनकी बेदखल मतलब कि उनको ज़मीन से हटा दिया जाता था, ठीक है, और उनकी जो ज़मीन है वो अपने अधिकार में गवर्नमेंट और प्लस सरकार और मुखिया अपने अंडर में कर लेता था, ठीक है। तो इस प्रकार आप इसका सिंपल सा परिचय लिखेंगे।
अगला प्रश्न है कि भैया मैकाले विवरण पत्र के बारे में बताइए, ठीक है। तो मैकाले का विवरण पत्र ये है कि यह शिक्षा प्रणाली हमारे देश की मूल प्रणाली बन गई। कौन सी? मैकाले विवरण पत्र के अंतर्गत बताया गया है कि यह शिक्षा प्रणाली हमारे देश की मूल प्रणाली बन गई है। कौन सी शिक्षा? भारतीय शिक्षा, ठीक है। आज भी हमारी शिक्षा इसी माध्यम पर आधारित है। अंग्रेजी को सरकारी कार्यों की भाषा घोषित कर दिया गया। मैकाले ने अंग्रेजी भाषा के पक्ष में इतने ठोस सुझाव दिए थे कि अंग्रेजी भाषा का महत्व बढ़ गया। मतलब कुल मिला के इन्होंने इंग्लिश के क्षेत्र में अपना योगदान दिया है, ठीक है। इस ये कह सकते हैं आप लोग, ठीक है। तो मैकाले का जो पत्र था, तो इन सबको आप छोड़ के आप ऐसा भी लिख सकते हैं, ध्यान से सुनेंगे, ऐसा लिख सकते हैं मैकाले के विवरण पत्र के बारे में कि इन्होंने एक पत्र दिया था, कब दिया था? दो, ठीक है, फरवरी को, दो फरवरी सन, याद रखेंगे, दो फरवरी सन 1835 को, ठीक है, इन्होंने अपना एक विवरण पत्र गवर्नर जनरल को पेश किया था। कब किया था? दो फरवरी 1835 को इन्होंने एक पत्र गवर्नर जनरल को पेश किया। इस विवरण पत्र को मैकाले का विवरण पत्र कहते हैं। बस इतना भी लिख देंगे तब भी आपको पूरे नंबर मिल जाएंगे, ठीक है। दो फरवरी 1835 को इन्होंने गवर्नर जनरल को एक, ठीक है, मतलब पत्र पेश किया था और इस विवरण पत्र को मैकाले, मैकाले का विवरण पत्र कहा जाता है, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि प्रथम कर्नाटक युद्ध के बारे में बताइए भैया, ये भी महत्वपूर्ण प्रश्न है, परीक्षा में कई बार रिपीटेड है, तो इसके बारे में जान लेते हैं, ठीक है। तो जो पहला कर्नाटक का युद्ध था ये जो है ना वो 1746 से और 1748, सॉरी अड़तालीस, हाँ फोर एट, ठीक है, सत्रह सौ छियालीस से 1748 के बीच का ये युद्ध है, ठीक है। और इसमें उत्तराधिकार के संघर्ष में पांडिचेरी के गवर्नर डुप्ले के नेतृत्व में फ्रांसीसियों की जीत हुई थी, ठीक है। इस युद्ध में किसकी जीत हुई थी? फ्रांसीसियों की जीत हुई थी। और अपने दावेदारों को गद्दी पर बैठाने के बदले में उन्हें उत्तरी सरकार का क्षेत्र प्राप्त हुआ, जिसे फ्रांसीसी अफसर बुस्सी ने सात सालों तक नियंत्रित किया। यह एक्सला चैम्पल संधि के तहत समाप्त हुआ। आप अगर लिखना चाहें तो आप लिख सकते हैं, कर्नाटक का जो प्रथम युद्ध है वो सन 1746 से 1748 के बीच का ये युद्ध था, ठीक है। और इसमें ये हुआ था पांडिचेरी के जो गवर्नर थे जिनका नाम था डुप्ले, ठीक है, उनके ही नेतृत्व में या फिर उनके ही सलाह पे फ्रांसीसियों की जीत हुई थी, ठीक है, उनके नेतृत्व से, ठीक है। तो इस प्रकार इसका परिचय लिखेंगे, काफ़ी हेल्पफुल क्वेश्चन ये भी है, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन कह रहा है कि स्वामी विवेकानंद के बारे में बताइए। स्वामी विवेकानंद आप सभी अच्छे से परिचित हैं इनके बारे में, ठीक है। तो स्वामी विवेकानंद जी का जो जन्म है वो 12 जनवरी को ठीक है, अट्ठारह सौ तिरसठ में हुआ था, यानी 12 जनवरी अट्ठारह सौ तिरसठ को इनका जन्म हुआ था। इनके बचपन का नाम नरेंद्र नाथ दत्त था और इनके गुरु का नाम रामकृष्ण परमहंस था। वो अपने गुरु के नाम पर विवेकानंद ने रामकृष्ण मिशन तथा रामकृष्ण मठ की स्थापना भी की है। ये परिचय हो गया इनका सिंपल सा। विलय और हड़प नीति, ठीक है, ये भी काफ़ी का मतलब कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो आप पढ़ भी सकते हैं, इसको इग्नोर भी कर सकते हैं, ठीक है। आर्य समाज भी बहुत टॉप लेवल का क्वेश्चन है। तो आर्य समाज जो है ना, वो एक एकाश्वरीवादी भारतीय हिंदू सुधार आंदोलन है, ठीक है। आर्य समाज जो है ये एक एक सौर्यवादी भारतीय हिंदू सुधार आंदोलन है। आर्य समाज की जो स्थापना है, ठीक है, वो 1875 में बॉम्बे में स्वामी दयानंद सरस्वती ने जातिवाद का विरोध करने, विधवा पुनर्विवाह का समर्थन करने और भारत में महिला सशक्तिकरण को बढ़ावा देने के लिए किया था। यानी आर्य समाज की जो स्थापना है, इसकी जो स्थापना 1875 में की गई थी और ये स्वामी दयानंद सरस्वती के द्वारा की की गई थी, ठीक है, इसकी स्थापना। और इसका जो कारण था जिस वजह से ये की गई थी इस समाज की स्थापना आर्य समाज की, उसका उनका यही मुख्य लक्ष्य था, यही इनका मेन एम था किसका, सरस्वती विद्यानंद सरस्वती का, कि अगर कोई मान लीजिए कि ठीक है विधवा है या फिर शादी हुई किसी वजह से, दूसरी शादी मान लीजिए कि वो नहीं रहा, ठीक है, दुनिया में, तो दोबारा शादी कर सके, पुनर्विवाह का समर्थन, ठीक है। भारत में जो महिलाएँ हैं उनका बढ़ावा देना ताकि वो कुछ आगे कर सके पुरुषों की तरह, ठीक है, पीछे ना रहे। और जातिवाद का विरोध की कोई जातिवाद को मत समझिए और आप सभी लोग को एक साथ लेकर चलिए। जातिवाद का ये लेकर जो भ्रम भ्रम है लोगों के अंदर जातिवाद को लेकर किसी भी समस्या जो आती रहती है आए दिन, ठीक है, ये वाली इनको हटाना था, ठीक है, कि इस जात का तो ये नहीं छू सकता, ये नहीं कर सकता, ये नहीं हमारे पास नहीं आ सकता, पानी नहीं दे सकता हमको, ये वाली व्यवस्था उन्होंने कहा कि बंद करो, तो विरोध करते थे। तो इस कारण से आर्य समाज की स्थापना की गई थी। बहुत ही टॉप लेवल का कॉमन क्वेश्चन आप सभी के एग्जाम के लिए जरूर परीक्षा में आएगा, ठीक है। अब आएँगे लघुत्तर में, देख लेते हैं कौन कौन से महत्वपूर्ण प्रश्न आपकी परीक्षा में शामिल हो सकते हैं इस बार। बक्सर का युद्ध जो कि बहुत ही पॉपुलर हुआ, आप सभी जानते भी हैं, लगातार ये परीक्षा में पूछता ही आया है। आपने दसवीं बारहवीं, ठीक है, ग्यारहवीं, जितने भी आप लोग ने हिस्ट्री पढ़ी होगी तो बक्सर का युद्ध तो बहुत ही पॉपुलर आपने पढ़ा भी होगा और लगातार आता भी रहता है, ठीक है। ये भी टॉप लेवल का क्वेश्चन बक्सर के युद्ध के बारे में पढ़ लीजिएगा, इसका महत्व क्या हुआ था। हैदर अली के कार्यों एवं उपलब्धियों के बारे में बताइए, जो हैदर अली थे इतिहास में इनके क्या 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 थे और इनकी जो अचीवमेंट थी, उपलब्धियाँ क्या क्या की हैं, उसके बारे में लिखना है, ठीक है। और अगला कि बंगाल में द्वैत शासन की स्थापना पर प्रकाश डालिए। यह इतना महत्वपूर्ण नहीं, अगर आप चाहें तो पढ़ भी सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। और अस्थायी बंदोबस्त से आप क्या समझते हैं, ये भी इतना महत्वपूर्ण नहीं, आप चाहें तो पढ़ सकते हैं, इग्नोर भी कर सकते हैं। अगला क्वेश्चन महत्वपूर्ण बहुत ही है कि लॉर्ड कर्ण, ठीक है, कर्ण वालिस के सुधारों का वर्णन कीजिए, ये आ सकता है आपकी परीक्षा में, तो ध्यान रखेंगे इसको, ठीक है। और उसके बाद अगला क्वेश्चन है कि विलियम वेंटिक के सामाजिक सुधारों पर प्रकाश डालिए, ये भी कभी कदार आता, हमेशा नहीं आता, तो पढ़ भी सकते, इग्नोर भी सक, कर सकते हैं। अगला है कि प्रश्न की प्रथम आंग्ल सिख युद्ध के कारण बताइए, ठीक है, ये युद्ध हुआ था उसके क्या कारण थे प्रथम आंग्ल सिख युद्ध में, ठीक है। और अगला प्रश्न है कि, ठीक है, अगला प्रश्न ये कह रहा है कि भैया थियोसोफिकल सोसाइटी के बारे में आप संक्षेप में लिखिए, ये महत्वपूर्ण है, ये आ सकता है परीक्षा में, ठीक है, तो इसको आप जरूर फोकस करेंगे इस पर, ठीक है। इसको इस इन सभी प्रश्नों का उत्तर जो जो यहाँ पर दिए गए हैं इन सभी का उत्तर आपको क्वेश्चन बैंक में मिल जाएगा, नहीं है तो बुक में मिल जाएगा, नहीं है तो इंटरनेट पे गूगल पे तो आप सर्च कर ही सकते हैं, ठीक, कर लीजिएगा, ओके। और क्वेश्चन नोट कर लीजिए जो जो हम आपको बता रहे हैं, ठीक है, ये आपकी परीक्षा में साबित हो सकते हैं, महत्वपूर्ण, ठीक है। खंडसा में आपको दीर्घ उत्तर टाइप के क्वेश्चन देखने को मिलेंगे, जिसमें से पहला क्वेश्चन है कि भैया कर्नाटक युद्धों में अंग्रेजों की सफलता क्या क्या कारण थे भाई, कर्नाटक का जब युद्ध हुआ तो उसमें अंग्रेज सफल हुए तो उस किस वजह से हुए थे, उनका क्या कारण था, उसके बारे में आपको लिखना है। ये क्वेश्चन ठीक है आ भी सकता नहीं भी आ सकता, ठीक है, लेकिन ये क्वेश्चन आपके इसी मॉडल पेपर में दो बार पूछा गया, ये आपके अतिरिक्त उत्तर में पूछा गया और यही दीर्घ उत्तर में पूछा गया कर्नाटक युद्ध के बारे में, ठीक है। अगला है कि रैयतवाड़ी बंदोबस्त की प्रमुख विशेषताएं, ये मेरे अकॉर्डिंग महत्वपूर्ण नहीं, आप इग्नोर कर सकते हैं, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी ये इंपॉर्टेंट है, ये फंस सकता है आपकी परीक्षा में, ठीक है। लॉर्ड डलहौजी के सुधारों का वर्णन कीजिए। अगला क्वेश्चन कि समाज सुधारक के रूप में राजा राम मोहन राय के योगदानों का मूल्यांकन कीजिए। टॉप कैटेगरी का क्वेश्चन परीक्षा में फंसने की पूरी उम्मीद है, तो आप लोग तैयार कर सकते हैं, ठीक है, इसको, ओके। चलिए, तो इस प्रकार को, इस प्रकार का आपको मॉडल पेपर, क्वेश्चन पेपर देखने को मिलेगा आपकी भी परीक्षा में। और ये पेपर जो है इसमें दिए गए जो जो भी क्वेश्चन है इनको यदि आप तैयार कर लेते हैं तो कहीं ना कहीं आपको कुछ ना कुछ हेल्प जरूर मिल जाएगी। ज़्यादा तो नहीं बोलेंगे, 20 से 30 नंबर की ज़रूर आपको हेल्प मिल जाएगी इस वीडियो से, यदि इसमें दिए गए सारे के सारे क्वेश्चन तैयार करके जाते हैं और उसका उत्तर भी तैयार करके जाते हैं तो, ठीक है। तो आप इतना भी तैयार कर लेंगे तब भी आपको काफ़ी नंबर मिल जाए, कुल मिला के पास तो हो ही जाएंगे, सिर्फ अगर इस मॉडल पेपर में दिए क्वेश्चन को सॉल्व करके जाते हैं तो, ठीक है। मॉडल पेपर अगर आपको चाहिए तो आप हमें मैसेज कर दीजिएगा व्हाट्सअप Telegram पे, हम, हम आपको प्रोवाइड करा देंगे, ठीक है। जय हिंद।